हैकर्स आए दिन लोगों को अपना निशाना बना रहे हैं, नए नए तरीके निजात कर रहे हैं कि किस तरीके से आपका डेटा हैक कर सके। जी हाँ, ऐसा ही एक तरीका है GIF image का। GIF image यानी कि इमेज के द्वारा आपका डेटा हैक किया जा सकता है। आमतौर पर तो फिशिंग लिंक भेजा जाता था जिससे वो लोगों का डेटा हैक करने की कोशिश करते थे, लेकिन ये तरीका थोड़ा पुराना हो गया है। तो एक नया तरीका सामने आ रहा है जिसका नाम है gif shell, जिसमें वो लोगों का डेटा हैक करने के लिए फिशिंग लिंक को इम्प्लांट करते हैं GIF image के साथ। और जहां ही आपने इस फिशिंग लिंक को क्लिक किया या आपके WhatsApp में कुछ जरूरी सेटिंग्स अगर नहीं हुई है, आप हैकर्स का शिकार बन सकते हैं और इजीली आपका डेटा हैक हो सकता है। तो आइए जानते हैं कि किस तरीके से हो सकती है हैकिंग।
दरअसल हैकर्स भी अब स्मार्ट हो गए हैं। फिशिंग लिंक की जगह उन्होंने GIF image से अटैक करने के नए तरीके अपना रहे हैं। इसे gif shell का नाम दिया गया है। पिछले साल तक WhatsApp में एक कमी देखी गई थी जिसकी वजह से हैकर्स यूजर्स को GIF image भेजते थे और उनका फ़ोन हैक हो जाता था। लेकिन अब ये WhatsApp ने ये कमी ठीक कर दी है। लेकिन फिर भी हैकर्स और स्मार्ट हो गए हैं। अब उन्होंने एक नया तरीका अपनाया है जिसकी वजह से आप उन हैकर्स के नज़र में आ सकते हैं और आपका डेटा हो सकता है हैक। दरअसल कई लोगों के फ़ोन में WhatsApp के मीडिया ऑटो डाउनलोड का फीचर हर वक्त ऑन रहता है। अगर आपने सेटिंग को बंद नहीं की तो आपके डेटा हैक हो सकता है, चाहे वो फोटोज़ हो या कोई डॉक्यूमेंट। तो आपको तुरंत ही सेटिंग को बंद करना होगा ताकि आप इस gif shell के अटैक से बच सकें।
दरअसल खबरें आ रही हैं कि हैकर्स यूजर्स का डेटा हैक करने के लिए कई नए नए तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसके लिए यूजर्स को बहुत ही ज्यादा सावधान और सतर्क रहने की जरूरत है। इसके लिए आपको WhatsApp की कुछ जरूरी सेटिंग्स को बंद करना होगा, जिसके वजह से आप हैकर्स का शिकार होने से बचेंगे और इस gif shell phishing link के हैक से भी बच पाएंगे। तो आइए जानते हैं कि क्या है वह जरूरी सेटिंग्स और कैसे आप अपने डेटा का बचाव कर सकते हैं।
इस सेटिंग को बंद करने के लिए यूज़र को अपने WhatsApp की सेटिंग में जाना होगा, जहां पे आपको स्टोरेज और डेटा का ऑप्शन मिलेगा। आपको इस पे टैप करना है। उसके बाद आपको ऑटोमेटिक मीडिया डाउनलोड का ऑप्शन दिया जाएगा। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिखेंगे, using mobile data, using WiFi and you when roaming. तो आप देख सकते हैं इस पर मैंने तीनों पे अनचेक किया हुआ है। आपको भी इसी तरीके से तीनों पे अनचेक करना है, डीसिलेक्ट करके ओके करना है ताकि आपका डेटा किसी भी hacker के पास ना जा सके। जब भी आपको मीडिया डाउनलोड करें तो उनके सोर्सेज को ज़रूर चेक कर लें। अगर वो ट्रस्टेड सोर्सेज से है तभी आप उस मीडिया को डाउनलोड करके देखें।
आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएं और इस वीडियो को अपनों में शेयर करना ना भूलें। मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।